अगर आप यहां जकड़े हुए बैठे हैं, अपनी सीमाओं में बंद कर, तो ये आप बनाम ब्रह्मांड है. आप बनाम ब्रह्मांड एक मुर्खता पून मुकाबला है. योग का मतलब है कि आपने अपने अलग व्यत्तित्व की सीमाओं को मिटा दिया है. फिर आप देखें हम जीवन के हर एक पहलू का अनुभव कैसे कर सकते हैं? सभी विवश्था बरे कामों से अचूते रहकर और उनके साथ अटके बिना. हम कहते हैं मैं शराब नहीं पीना चाहता, मगर कहीं न कहीं हमें यह डर है कि हमें उसकी लट लग जाएगी. मेरा सवाल ये है कि हम देखिए, कोई नहीं कहता कि मैं शराब पीना चाहता हूं. कुछ लोग शराब पीते हैं, कुछ नहीं पीते हैं. कुछ लोग जो पीते हैं, शायद वो बस उसके मजे के लिए पीते हैं. कुछ लोग शायद इसलिए पीते हैं, क्योंकि वो अपने अंदर कुछ डुबोना कुछ लोग इसलिए पीते हैं क्योंकि हर कोई पी रहा है ये एक विकास की समस्या है जब हम बंदर थे अगर एक बंदर यूँ करता तो हर कोई ऐसा करता और कुछ लोग इसलिए नहीं पीते क्योंकि उन्हें लगता है कि ये नैतिक रूप से गलत है कुछ लोग इसलिए नहीं पीते क्योंकि उन्हें डर है कि उनके माबाप क्या कहेंगे या समाच क्या कहेगा कुछ लोग इसलिए नहीं पीते क्योंकि उन्हें अपने अंदर कुछ बहतर मिल गया है उन्हें कुछ ऐसा मिल गया है जो शराब से कहीं बहतर है तो उनके मन में ये विचार कभी नहीं आया, कि उन्हें शराब पीनी है, क्योंकि वो खुदी मज़े में है, उन्हें बाहर से किसी केमिकल की मदद नहीं चाहिए तो ये अलग-अलग तरीके हैं अगर आप जीवन का अनुभव करना चाहते हैं, क्योंकि आप सिर्फ जीवन का अनुभव कर सकते हैं आप कला का अनुभव नहीं कर सकते, आप अध्यात्म या किसी और चीज़ का अनुभव नहीं कर सकते आप सिर्फ जीवन का अनुभव कर सकते हैं, हाँ? शायद आप इसे खास नजरिये से देखें शायद कोई इसे कला के नजरिये से देखे या सुंदर्ता के नजरिये से, संगीत के नजरिये से, आध्यात्म के नजरिये से मगर मूल रूप से हम जीवन का अनुभव कर रहे हैं अगर आप निर्जीव चीजों को देख रहे हैं, तो भी आप सिर्फ जीवन का अनुभव ही कर रहे हैं, क्योंकि आपके बाहर कुछ भी नहीं होता, होने वाली हर चीज सिर्फ आपके अंदर होती है, है न? तो आप सिर्फ जीवन का अनुभव कर रहे हैं, आप सोच सकते हैं कि ये रंग है, आप सोच सकते हैं कि ये आवाज है, आप सोच सकते हैं कि ये कुछ और है, नहीं, आपके अनुभव में, आप सिर्फ उन छापों का अनुभव कर रहे हैं, जो अलग-अलग चीजें आपके जीवन पर छोड़ती है, आप सिर्फ इसी तरह इसका अनुभव कर सकते हैं, आपके पास अनुभव करने का कोई दूसरा तरीका नहीं है, तो मूल रूप से आप सिर्फ जीवन का अनुभव कर रहे हैं, क्योंकि आपकी पहुंच और किसी चीज तक नहीं है, हाँ, अभी मैं स सोथ सकता हूँ कि मैं इस व्यक्ति को देख रहा हूँ, लेकिन नहीं, मैं बस उस तस्वीर को देख रहा हूँ, जो मेरे मन में बनती है, है कि नहीं? अगर आप अपने बगल वाले व्यक्ति को छूते हैं, तो आपको लगता है कि आप उस व्यक्ति के हाथ को महसूस कर रहे तो क्या ये एक कैद है कि आप सिर्फ इसका अनुभव कर सकते हैं? नहीं, अगर आप इसका अनुभव करते हैं, तो हर चीज एक संभावना बन जाती है, क्योंकि, देखे, जब शरीर की बात आती है, तो हम साफ साफ जानते हैं कि ये मेरा शरीर है, ये मेरा मन है, वो आपका मन है, सौ प्रतिशत, है ना? मगर जब जीवन की बात आती है, तो आपका जीवन और मेरा जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती, ये एक जीता जाकता ब्रहमांध है, आपने बस उसका एक छोटा सा हिस्सा पकड़ा है, आपने कितना पकड़ा है, आपने अपने अंदर कितना जीवन इकठा किया है, इसी से तै होगा, कि आपके जीवन का दाइरा और स्तर क्या है? तो चाहे आप उसे कला कहें, चाहे आप उसे संगीत कहें, चाहे आप उसे आध्यात्मिक प्रक्रिया कहें, या काम की प्रकृती चाहे जो भी हो काम एक साधन है आपके व्यक्तित्व की सीमाओं को खोलने का ताकि आप से बड़ी कोई चीज आपके साथ हो सके आप जिसे मैं समझते हैं उससे कुछ बड़ा आपके जीवन में आपके साथ हो यही प्यार का मकसद है, यही कला का मकसद है, यही सेक्शुयलिटी का मकसद है, यही आध्यात्मिक प्रक्रिया का मकसद है मूल रूप से कि कोई मुझसे बड़ी चीज मेरे साथ घटित होनी चाहिए क्योंकि अगर सिर्फ ये होता है तो मैं इसके अंदर कैद महसूस करता हूँ हाँ या न? आप इसे अलग-अलग तरीकों से समझते हैं मगर असल में आप जिसकी खोच कर रहे हैं वो ये है कि आप किसी तरह अपनी ही सीमाओं के बंधन से परे जाना चाहते हैं योग यानि आपनी योग के बारे में सुना है अलो? योग का मतलब है लोग सोचते हैं योग यानि मुड़ना और मरोड़ना नहीं होता योग शब्द का मतलब है मिलन मिलन यानि अगर आप यहाँ बैठे हैं यहाँ आप मौजूद है और ब्रहमांड मौजूद है. अगर आप यहाँ जकड़े हुए बैठे हैं, अपनी सीमाओं में बंद कर, तो यह आप बनाम ब्रहमांड है. आप बनाम ब्रहमांड एक मूर्खता पूर्ण मुकाबला है. आप मेंसे जो लोग हर समय इस तरह रहते हैं आपके और ब्रह्मान्द के बीच का मुकाबला बिलकुल मूर्खता पून है अगर आपके पास जरा भी समझ है तो आप ब्रह्मान्द के साथ मुकाबला न करें क्योंकि आप इस ब्रह्मान्द में एक छोटा सा गण है आप कैसे मुकाबला करेंगे एक अलग व्यक्तित्व का मतलब यही है एक अलग व्यक्तित्व का मतलब है कि आप ब्रह्मांड के साथ भिड़ गए है योग का मतलब है कि आपने अपने अलग व्यक्तित्व के सीमाओं को मिटा दिया है ये अंतर कि आप क्या है और ब्रह्मांड क्या है, काफी हद तक कम हो गया है, अगर आप यहां बैठें, तो जो आप है और जो बाकी सब कुछ है, वो आपके अनुभव में लगभग एकसा हो गया है, अगर आपके साथ ऐसा होता है, तो आप देखेंगे कि मेरा जीवन और बनाना चाहते हैं, अगर आप कुछ बहुत बढ़िया, कुछ अनोखा, कुछ सही मायने में कुछ महतोपून बनाना चाहते हैं, तो आपको एक अनुभव चाहिए, ये जरूरी है कि आपके अंदर उल्लास, खुशी और गहनता का अनुभव हो, मगर अभी दुनिया में बह इनके जीवन का सबसे गहरा अनुभव है, अगर हम आपको बस एक पिन चुभो दें, सिर्फ एक पिन, तलवार नहीं, सिर्फ एक पिन, तो दर्द बिलकुल भीतर तक जाता है, है ना, हलो, सिर्फ एक छोटी से पिन, एक इंच की पिन, अगर मैं अभी उसे चुभो दूँ तो दर्द कहीं ज्यादा आसानी से गहरा बन जाता है, इसलिए बहुत से लोग सोचते हैं कि दुख ही गहराई का स्त्रोथ है, इस सोच को बदलना होगा, खुशी की गहराई को जानने के लिए, प्यार की गहराई को जानने के लिए, उल्लास और जीवन की तीवरता की गहराई को जानने के लिए, किसी और चीज की जरूरत होती है